हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपनी चैनल Cric11 Prediction में है। गाइस वुमेन्स मैच स्टार्ट होने वाला है जो कि अपना इंडिया वुमेन्स और बांग्लादेश वुमेन्स का खेला जाएगा। कल से सीरीज स्टार्ट हो रही है टी ट्वेंटी I मैचों की। बहुत अच्छा मैच होने वाला है जो कि आप लोगों को साढ़े तीन बजे दोपहर में अपने भारत टाइम अनुसार सेम देखो आईपीएल के टाइम पे ही ये मैच होता हुआ दिख जाएगा। और बताता चलूँ ना, ये वुमेन्स का मैच आप लोगों के लिए इन्वेस्टमेंट पर्पज से बहुत अच्छा मैच हो सकता है, क्योंकि सारे लोग मेंस क्रिकेट में यहाँ पे मतलब कि आईपीएल में बिजी रहने वाले हैं, ठीक है। तो ऐसे में वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वुमेन्स मैच की वैसे भी बहुत कम लोगों को नॉलेज होती है। तो अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो ना, तो खुद को भाई देखो सौभाग्यशाली समझना, क्योंकि आप लोगों को वीडियो में बहुत अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को गाइज स्टार्ट कर लेते हैं। बाकी सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे हम लोग बेसिक नॉलेज से है। तो सबसे पहले देखो रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो Bangladesh women's against Australia women's खेली थी मैच, जहां पे बुरी तरीके से हार के आ रही है और रिसेंट फॉर्म बहुत ख़राब है। इंडिया वुमेन्स का भी कोई बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन इंडिया वुमेन्स ना बांग्लादेश वुमेन्स के कंपेयर में बहुत मजबूत टीम रहने वाली है। लेकिन हाँ, एक चीज़ का आपको ध्यान देना है, जो कि ये होम ग्राउंड है ना, ये बांग्लादेश का होम ग्राउंड है, मतलब कि इंडिया की टूर बांग्ला मतलब इंडिया की टीम बांग्लादेश का टूर कर रही है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। देखो बॉलिंग विकेट रहने वाली है, बाकी स्पिनर्स आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बारिश के भी आसार दिखाई जा रहे हैं, लेकिन अभी देखो एशिया में वैसे बारिश के मौसम नहीं चल रहे हैं, लेकिन फिर भी आप लोगों को इस चीज़ को भी ध्यान में रखना है कि मैच में बारिश इंटरफेयर कर सकती है। टी ट्वेंटी मैच की बात करते हैं, पिछले पाँच मैचों में मात्र संतानवे रन यहाँ पे बनता है एवरेज स्कोर। इसका मतलब फुल्ली बॉलर्स डोमिनेट करने वाले हैं। दस टोटल विकेट गिरे हैं, एक विकेट स्पिनर्स और नौ विकेट पेसर्स ने निकाले हैं। माफ़ कीजिएगा, एक विकेट पेसर्स, नौ विकेट स्पिनर्स ने निकाले हैं। तो स्पिनर्स को ही आप लोगों को फेवर करना है। देखो बॉलर्स फेवर करना है, बॉलर्स में स्पिनर को फेवर करना है, इस चीज़ का ध्यान देना। छः मैच खेले गए हैं हेड टू हेड में, जहां पे बांग्लादेश वुमेन्स की टीम ने एक, इंडिया वुमेन्स की टीम ने पाँच। पिछले साल पिछले पाँच मै पाँच सालों में ये मैच खेले गए हैं। यहाँ पे ये दोनों टीमों का परफॉर्मेंस है हेड टू हेड में है। वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले telegram के चैनल पे आ जाना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मैंने दे दिया है। लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से Cric2580 आप लिख करके भी यहाँ पे सर्च करके आ सकते हो। सही जगह पे आना। देखोगे अभी आईपीएल मैच चल रहे हैं तो यहाँ पे मैं आप लोगों को स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग हर प्रकार की टीम दे देता हूँ टॉस के बाद, तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, ज्वाइन करना ना भूलेगा। चलो बात करते हैं बांग्लादेश वुमेन्स की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है विथ रिसेंट फॉर्म। तो आप लोगों को वीडियो को ध्यान से देखना है, यहाँ पे से असली वीडियो स्टार्ट हो रही है। किसी को देखो नॉलेज नहीं होगी इस इन सब मैचों की। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो, मैंने स्टार्टिंग में भी कहा है, तो ध्यान से देखना, बहुत अच्छा विन करने वाले हो। सबसे पहले इनकी खिलाड़ी है मुर्शिदा खातून। रिसेंट फॉर्म देखिएगा बहुत बुरा है, यहाँ पे मात्र एक बीस रनों का स्कोर आया है, टोटली फ्लॉप है। हेड टू हेड में इनकी औसत है अट्ठारह की, वेन्यू पे खेलते हुए औसत है छब्बीस की, और ओवरऑल टी ट्वेंटी में सात सौ सात रन इन्होंने किया है बीस की औसत के साथ, ठीक है।
तो एवरेज खिलाड़ी रहने वाली है, ग्रैंड लीग में चाहो तो ट्राई करके चल सकते हो। हम लोगों को ट्राई यही करना है कि इंडिया वुमेन्स के ही फेवर में अपनी टीम क्रिएट करना है। रूबिया हैदर की बात करते हैं तो इनका भी रिसेंट फॉर्म बहुत ख़राब है और हेड टू हेड वेन्यू पे इन्होंने खेला नहीं है। टी ट्वेंटी में तीन मैच में पच्चीस रन इन्होंने किया है, जहां पे मात्र आठ की इनकी एवरेज है। सोबेना मुस्ट्री की बात करते हैं, हालिया फॉर्म देखिएगा, इनका भी बद से बदतर है। हेड टू हेड में तीन मैच में इकतीस रन किए हैं, जहां पे मात्र पंद्रह की औसत है। वेन्यू पे एक मैच में एक रन किए, एक की एवरेज है। वहीं टी ट्वेंटी में चौंतीस मैच में दो सौ पचासी रन है, मात्र ग्यारह की औसत है। तो यहाँ पे से एक दो खिलाड़ी मैं आप लोगों को देखूंगा कौन अच्छी हो सकती है। फिलहाल तो अभी तक सभी फ्लॉप चल रही हैं। दिलेरा अख्तर की बात करते हैं, रिसेंट फॉर्म कोई खासा नहीं है, हेड टू हेड में भी कुछ खासा परफॉर्मेंस नहीं है, वेन्यू पे इन्होंने खेला नहीं है। टी ट्वेंटी में छः मैच में तैंतालीस रन है और मात्र सात की औसत है, छप्पन का स्ट्राइक रेट है, कोई फायदा नहीं है टीम टीम में रखने से है। निगारा सुल्ताना की बात करते हैं, रिसेंट फॉर्म देखिएगा, इन्होंने दो पारियां खेली, एक बत्तीस और तिरसठ, ठीक है। बत्तीस रन का मतलब एक विकेट का पॉइंट, तिरसठ रन का मतलब लगभग दो से तीन विकेट का पॉइंट इन्होंने दिया है, तीन विकेट मान लो, ठीक है। हेड टू हेड में दस मैच में एक सौ बानवे रन है, जहां पे इक्कीस की औसत है। वेन्यू पे तीन मैच में एक सौ एक रन है, तैंतीस की औसत है। और टी ट्वेंटी में ओवरऑल सत्रह सौ नौ रन है, पच्चीस की औसत है। तो देखो बांग्लादेश के तरफ से ना ये विकेट कीपर खिलाड़ी इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। एक खिलाड़ी यहाँ पे आप बांग्लादेश का टिक कर लो जो कि निगार सुल्ताना है। आ, बात करते हैं रितु मोनी की फॉर्म की बात की जाए, कोई खासा फॉर्म नहीं है। एक मैच अगर तैंतीस रन एक विकेट वाला छोड़ दिया जाए तो हेड टू हेड में आठ मैच में मात्र पचास रन है, दस की औसत है। वेन्यू पे भी कुछ खासा परफॉर्मेंस नहीं है। हेड टू हेड में एक विकेट निकाली है, आठ मुकाबले के तीन पारी में बॉलिंग करते हुए एक विकेट है। वेन्यू पे देखिएगा मात्र नौ रन है, नौ की औसत है। वेन्यू पे दो विकेट इन्होंने निकाला है। टी ट्वेंटी में ओवरऑल तीन सौ बहत्तर रन है, जहां पे दस की औसत है। वहीं सैंतीस पारी में बीस विकेट भी इन्होंने निकाला है। तो फिफ्टी फिफ्टी खिलाड़ी रहने वाली हैं, चाहो तो रख भी सकते हो, अदरवाइज ड्रॉप भी करके चल सकते हो। बात करते हैं शोराना अख्तर का परफॉर्मेंस देखिएगा, क्योंकि दोनों काम करेंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, लेकिन परफॉर्मेंस इनके हित में नहीं है। अब हेड टू हेड में चार मैच में सैंतीस रन है, जहां पे बारह की औसत है। आ, बतौर बैट्समैन बॉलिंग से चार आ, चार मतलब दो इनिंग में एक विकेट है। वेन्यू पे ना बैटिंग की है ना बॉलिंग की है। टी ट्वेंटी में एक सौ सतासी रन है, अट्ठारह मैच में पंद्रह की औसत है। वहीं चौदह पारी में बारह विकेट भी इनके नाम है। शरीफा खातून की बात करते हैं, परफॉर्मेंस की बात की जाए, इनका भी कोई खासा परफॉर्मेंस नहीं है। हेड टू हेड वेन्यू पे इन्होंने खेला नहीं है। ओवरऑल टी ट्वेंटी में सात पारी में दो विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। नाहिदा अख्तर ये एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हो सकती हैं, ठीक है। वैसे परफॉर्मेंस की बात की जाए तो कुछ खासा नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, क्योंकि देखो दस मैच में तीन विकेट है, कोई यहाँ पे तो अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है। वेन्यू पे दो मैच में दो विकेट है, लेकिन ओवरऑल देखिएगा सतहत्तर पारी में इक्यानवे विकेट है, तो टी ट्वेंटी आई लिहाज से ये इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, ठीक है।
फरीहा त्रिसाना की बात करते हैं, रिसेंट फॉर्म देखिएगा, एक विकेट एक विकेट कम से कम निकाल के दे रही हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। हेड टू हेड में एक पारी में बॉलिंग की है, विकेटलेस गई थी। और वेन्यू पे दो पारी में तीन विकेट इनको मिला है। स्टेट्स जो कि टी ट्वेंटी का है, आठ पारी में ग्यारह विकेट इनके नाम है। मारूफा अख्तर की बात करते हैं, और रिसेंट परफॉर्मेंस कोई खासा नहीं है। और हेड टू हेड में देखिएगा जब इंडिया के अगेंस्ट खेलती हैं तो चार पारी में तीन विकेट है। वेन्यू पे यहाँ पे खेली नहीं है, टी ट्वेंटी में अट्ठारह पारी में तेरह विकेट इनके नाम है। अब जो खिलाड़ी बेंच पे हैं आप उनका रिकॉर्ड देख सकते हो। यहाँ पे I think Fahima Khatun bench पे रह सकती है, सुल्ताना खातून बेंच पे रह सकती हैं, खेलेंगे तो वैसे इन दोनों का रिकॉर्ड अच्छा है, ठीक है ना, ये दोनों एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हो सकती हैं। बाकी रेबिया खान भी बेंच पे I think रहने वाली हैं। तो उम्मीद है आप लोगों ने समझ लिया होगा, ठीक है। बात करते हैं अपनी इंडिया वुमेन्स के तरफ से, ज़्यादातर तो यहीं पे अच्छी खिलाड़ियाँ मिलने वाली हैं। वैसे देखो खिलाड़ी सभी अच्छी होती हैं, अच्छी बुरी की बात मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन हाँ एक होता है ना टीम में अपने as a fantasy point of view से, तो इंडिया वुमेन्स को ही फेवर करना है। रिसेंट फॉर्म जो कि हालिया फिलहाल इन्होंने खेला है, इसमें कुछ डोमेस्टिक मैचेस हैं, और देखो डोमेस्टिक का मैचेस कुछ 50 ओवर, कुछ टेस्ट क्रिकेट में है, और कुछ यहाँ पे डब्ल्यूपीएल जो कि फरवरी में खेला जा रहा था लगभग तीन महीने पहले, उसके भी रिकॉर्ड हैं। सैफाली वर्मा गजब की फॉर्म में है। हेड टू हेड, अब आपको मालूम है ना रिसेंट फॉर्म मतलब जो कि हालिया फिलहाल मैच खेल के आ रही हैं, हेड टू हेड मतलब कि जिस टीम के अगेंस्ट खेलने वाली हैं, तो छः पारी में एक सौ इकतालीस रन है, तेईस की औसत है। वेन्यू का मतलब जिस ग्राउंड पे मैच होने वाला है वहाँ पे चार पारी में 110 रन है, 27 की औसत है। और टी ट्वेंटी मतलब फॉर्मेट है जहां पे अड़सठ पारी में 1605 रन है, 24 की औसत है। तो ये चीज़ होता है। उम्मीद है आप लोग अच्छे से चीज़ें समझ रहे होंगे। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, इनफैक्ट सीवीसी वाली खिलाड़ी हैं। स्मृति मंधाना ये भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, इनफैक्ट सीवीसी वाली खिलाड़ी, रिसेंट फॉर्म बहुत गजब का है। हेड टू हेड में इनकी 18 की औसत है, वेन्यू पे इनकी 27 की औसत है, टी ट्वेंटी मैच में इनकी 27 की औसत है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। बाकी बात करते हैं यास्तिका भाटिया, रिसेंट फॉर्म इनका भी गजब का रिसेंट फॉर्म है। हेड टू हेड की बात करते हैं तो बत्तीस रन है, सोलह की औसत है। हेड टू हेड में कुछ खासा परफॉर्मेंस नहीं है, वेन्यू पे इन्होंने कभी खेला नहीं है, टी ट्वेंटी में मात्र चौदह की औसत है, ठीक है। हरमनप्रीत कौर जो कि टीम की कैप्टन है, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है इनका। हेड टू हेड में देखिएगा तीन सौ अठहत्तर रन है, चौंतीस की औसत है भाई, वेन्यू पे भी तीस की औसत है और ओवरऑल सत्ताईस की इनकी आ, मतलब बैटिंग से औसत है, बैटिंग बॉलिंग दोनों काम करती हैं, ठीक है। एक प्रॉपर ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं, आपको अपनी टीम में किसी भी हालत में इनको लेके चलना है। बात करते हैं अपनी विकेट कीपर जो कि ऋचा घोष रहने वाली हैं, इनका भी हेड टू हेड मत माफ़ कीजिएगा रिसेंट फॉर्म पहले देखिएगा गजब का है। हेड टू हेड में मात्र नौ की औसत है, वेन्यू पे मात्र दस की औसत है, टी ट्वेंटी में लेकिन पच्चीस की औसत है। ऋचा घोष का हालिया परफॉर्मेंस डब्ल्यूपीएल में अच्छा था। दीप्ति शर्मा इनफैक्ट सीवीसी वाले खिलाड़ी, गजब का परफॉर्मेंस लड़की ने दिया है। आठ मैच में इकहत्तर रन है, देखो हेड टू हेड में मात्र ग्यारह की लेकिन औसत है। बॉलिंग साठ पारी में पांच विकेट है, वेन्यू पे देखिएगा नौ की औसत है, वेन्यू में पांच में दस विकेट है, ठीक है। और स्टेट जो कि टी ट्वेंटी में तेईस की बतौर बैट्समैन औसत है, लेकिन एक सौ एक पारी में एक सौ तेरह विकेट ले गई है। तो हालिया फॉर्म अच्छा है, इनफैक्ट सीवीसी वाली खिलाड़ी रहने वाली हैं।
अमनजोत कौर, बताना कमेंट करके डब्ल्यूपीएल में किस टीम में खेलती थी, ठीक है, बताना। यहाँ पे रिसेंट फॉर्म की बात की जाए, रिसेंट इन्होंने कोई मैचेस फॉर्म इनका दिख नहीं रहा है। आ, अगर बात की जाए इनके हेड टू हेड मैच की तो आठ की मात्र औसत है और इन्होंने बॉलिंग भी की है, दो पारी में एक विकेट निकाली है और वेन्यू पे ये खेली नहीं है। ओवरऑल देखिएगा तो तेईस की औसत है, आठ पारी में चार विकेट इनके नाम है। पूजा वास्टकर की बात करते हैं, रिसेंट फॉर्म आपकी आंखों के सामने लिखा हुआ है, ठीक ठाक सा रिसेंट फॉर्म है। हेड टू हेड में इनका पंद्रह की औसत है, वेन्यू पे इनकी आ, अच्छा पहले बॉलिंग देख लो, हेड टू हेड में पाँच पारी में छः विकेट भी है। वेन्यू पे इनकी पैंतीस की औसत है, ठीक है। वेन्यू पे तीन पारी में दो विकेट भी इनके नाम है। स्टेट्स टी ट्वेंटी का यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। इसी तरह श्रेयंका पटेल जो कि बहुत गजब का परफॉर्मेंस दी थी, कमेंट करके बताना, ये आप लोगों ने देखा होगा डब्ल्यूपीएल में इनको भी खेलते हुए किस टीम से खेली थी, हेड टू हेड में खेली उली नहीं है। टी ट्वेंटी आई में छः पारी में आठ विकेट इन्होंने निकाला है। बाकी रेणुका सिंह ठाकुर का भी रिकॉर्ड अच्छा है, ओवरऑल अड़तीस मैच में उनतालीस विकेट है, डिसेंट सा हेड टू हेड और वेन्यू का यहाँ पे रिकॉर्ड है। आ, बाकी जितने खिलाड़ी हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। तीतास सांधू अगर ये खेलेंगे तो एज अ ग्रैंड लीग में आप लोग ट्राई करके चल सकते हो। हेड टू हेड में कोई अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, टी ट्वेंटी में सात पा, पारी में आठ विकेट इनके नाम है। बाकी दिलान हिमंता आई थिंक बेंच पे रहेंगी, संजना संजीवनी बेंच पे रहेंगी, राधा यादव खेलेंगी तो इंपॉर्टेंट हो सकती है, आई थिंक बेंच पे रहेंगी, आशा शोभना भी बेंच पे हो सकती हैं। बात करते हैं दोस्तों अपने सबसे पहले फैंटेसी टीम की, तो विकेट कीपर में मैंने ऋचा घोष को ट्राई किया है, निगार सुल्ताना का विकल्प है, ठीक ठाक सा रिकॉर्ड है। और वीडियो आप देख कर आना, तभी जो चीज़ें मैं समझाऊंगा आप समझ भी पाओगे, तो वीडियो प्लीज़ देख के आना, ठीक है। बैटिंग से देखो मंदाना, सैफाली वर्मा, कौर को लिया है। मैं इंडिया वुमेन्स के ही फेवर में टीम अपनी क्रिएट करूंगा, ठीक है। वर्मा कौर बॉलिंग भी करेंगे, Smriti Mandhana as a proper batsman खेलने वाली है। ऑलराउंडर सेक्शन से दीप्ति शर्मा, एफ खातून और पूजा वास्टाकर को मैंने टीम में रखा है, यही तीनों मुझे इंपॉर्टेंट लग रही हैं। बाकी बॉलिंग सेक्शन से श्रेयंका पटेल, नाहिदा अख्तर, ये इंपॉर्टेंट है, रिकॉर्ड इनका अच्छा है बॉलिंग से। रेणुका सिंह ठाकुर, अब देखो राधा यादव अगर नहीं खेलेंगे ना तो फिर यहाँ से देखा जाएगा किसको टीम में रखना है। फिलहाल मैं मान के चल रहा हूँ कि राधा यादव खेलेंगे, अब देखते हैं क्या होता है, क्योंकि अभी तो अपने पास टॉस है नहीं, लाइनअप है नहीं, क्या कुछ प्लेइंग इलेवन होगी इस पर भी काफ़ी डिबेट रहेगा। कैप्टन शेफाली वर्मा जो कि आप लोगों को ओपन के साथ साथ हो सकता है दो बार की बॉलिंग करके दे दें, ये भी श्योर नहीं है क्योंकि नंबर्स ऑफ बॉलर्स में काउंट करूंगा कि इंडिया वुमेन्स कितने प्रॉपर बॉलर के साथ खेल रही हैं। मंधाना के साथ वीसी जा रहा हूं, आप कौर के साथ जा सकते हो। अगर चार नंबर पे कौर खेलेंगे और इंडिया की टीम फर्स्ट बैट करेगी ना तो हो सकता है मैं कौर को अपना सीवीसी कंसीडर करूं, अदरवाइज दीप्ति शर्मा का भी विकल्प है, आप इनके साथ भी जा सकते हो। देखो फाइनल टीम है नहीं, क्योंकि अभी अपने पास टॉस भी रिपोर्ट नहीं है और क्या प्लेइंग इलेवन रहेगी ये भी रिपोर्ट नहीं है। ये हम लोगों की अनुमानित ग्यारह है, प्रिडिक्शन है, हम लोग भविष्यवाणी करते नहीं है भाई, प्रिडिक्शन करते हैं, प्रिडिक्शन को प्रिडिक्शन के तरह से करते हैं। Captain Verma, vice captain Mandhana है, जहाँ पे शर्मा शर्मा का विकल्प है, कौर का विकल्प है, ठीक है। और जो भी मेरी फाइनल टीम होगी ना, टॉस के बाद आप लोगों को telegram पे बता दी जाएगी, तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है, वर्क ना करें तो सिंपली से Cric2580 लिख करके सर्च करके आ सकते हो। बाकी कमेंट करके बताइए वीडियो कैसी लगी। देखो सेम टाइम पे आईपीएल का मैच खेला जाएगा, लेकिन आईपीएल से अच्छा इन्वेस्टमेंट पर्पज से ये मैच हो सकता है, क्योंकि सारे लोगों का ध्यान तो आईपीएल में ही बिजी है। ये मैच अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी है तो एक बार अच्छे से देख लो, बहुत अच्छा विन करके निकलने वाले हो। कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक।